नमस्कार बहुत सुपागता आपका मैं हूँ आपके साथ नेहा दुबे आप देख रहे हैं लोकतंत्र रूस ने भारत को युक्रेन युद्पर्श्यांति वारता में मध्यस्ता के लिए अमंत्रित किया भारत की भूमी का मौजुदा हालातों में ये ना सिर्फ एहम है बलक होगा भारत के साथ चीन और बिक्स के चार और देश शांति वारता में शामिल होंगे इनसे भी समंजस से बनाना होगा और इसको भी बनाने की जरूरत होगी रूस युक्रेन के चार इलाकों पर कबजा नहीं चोड़ना चाहता है और युक्रेन अपनी संप्रभुता से करना चाहता है वहीं युक्रेन को नैटो में शामिल होने से रूस रोकना चाहता है यह रूस और चीन के लिए फाइदे की बात हो सकती है युक्रेन के लिए नहीं रूस पर प्रतिबंधों किमार है वह इसे भी खत्म करना चाहता है और भारत के लिए यह मौका अंतराश्क पे मंच पर अपना वजूद बनाने का है लेकिन इसके लिए कूटनितिक का सहारा भी बिख़द सरूरी है रूस ने भारत शांती वारता में मध्यस्ता के लिए आमंत्रित करके एक बड़ी पहल की है रूस ने कहा कि वो यूकरेन के मुद्दे पर अपने भारतीय दोस्तों के साथ बाच्चीत के लिए तयार है पुतिन ने ब्रिक्स देशों से उमीद चताई है कि वो शांती वारता में मध्यस्त के रूप में काम कर सकते हैं ब्रिक्स पाच देशों का समूह है, जिसमें ब्राजील, रूस, भारत, चीन और साउथ अफरिका है। पुतिन ने कहा कि युद के पहले हफ़ते में इस्तानबूल में वारता में रूसी और यूकरेनी वारताकारों के बीच एक समझोता हुआ था, जिसे कभी लागू नहीं किया गया। उसी आधार पर बाचीत की जा सकती है। पिया मोदी रूस और यूकरेन का दोरा कर चुके हैं और युद को अस्विकारें बता चुके हैं। अमेरिका भी कई बार इस बात को दोरा चुका है। भारत चाहिए तो युद रुख सकता है। रूसी सेना के एक खराब प्रदर्शन को देखते हुए पुतिन अपनी शर्तों पर शांती चाते हैं। मुश्किल ये है कि शांती की बात करती वक्त पुतिन ने ये भी कहा कि रूस का पहला उदेशे यूकरें के डोनबास छित्र को कबजे में लाना है। इससे पहले पुतिन ने यूकरेंड में युद रोकने के लिए दो शर्ती रखी थी। यूकरेंड की शर्तों पर शांती के लिए तयार नहीं है। पुतिन जिन चार इलाकों से यूकरेंड को पीछे हटने के लिए कह रहा है। उस पर रूस का आशिंक कबजा है। वैसे जेलस्की के चीफ ओफ स्टाप ने कहा था कि यूकरेंड की आजादी सन प्रभुता का छेतरिय खंडता से कोई भी समझोता नहीं किया जाएका। इन हालातों में सवाल ये है कि शांती संधी कैसे होगी। रूस यूकरेंड क्या अपने पक्ष में नर्मियत बढ़तेंगे। क्या शांती वारता रूस की अपने हालात दुरुस्त करने की चाल तो नहीं। चीन का समझोते में शामिल होना भारत के लिए अडंगा तो नहीं खड़ा करेगा। भारत के लिए शांती वारता क्या चुनौतियां लाएगा। ये तमाम सवाल अपनी जवाब मांग रही है। ब्यूरो रिपोर्ट तो चुनौतियां तो बहुत हैं लेकिन उसका डटकर कैसे मकाबला होगा। और क्या कुछ चुनौतियां हैं ये भी समझते के हम कोशिश करेंगे। क्या कुछ दिक्कते आ सकती हैं ये भी हम बात करेंगे। और कितना बड़ा मौका है भारत के सामने अपने आपको इंटरनेशनल लेवल पर आगे बढ़ाने का या अपनी भूमिका को और जदा मजबूत करने का और कुटनेतिक स्तर पर किस तरह की आगे भूमिका होनी चाहिए। तमाम विश्यों पे तफसिल से चर्चा करने के लिए खास मेवान हमाई साथ मौजूद है उनसे आपका परीचे करा देते हैं इस वक्त हमाई साथ डॉक्तर मौहमद अमीन जी हैं पूर राजने के साथ बहुत बहुत स्वागत है आपका ब्रिगेडिया विनो दत्ता जी हम भारत के सामने कितना बड़ा मौका है अपने आपको आगे बढ़ाने का और अंतराश्ट्रे सर पर अपनी भूमिका को और ज़्यादा मजबूत करने का यह भारत के लिए बड़े गर्ब गौरव और सम्मान की बात है कि भारत को उन ने उन देशों में शामिल किया गया है जहां विश्व समधाय भारत के ऊपर भरोसा करता है और हमारे रूस के साथ बड़े पुराने मधुर और प्रगाव संबंद रहे हैं और रूस एक डिप यह जो इसको देख रहा था और भारत एक ऐसा देश है क्योंकि खाली एक देश इसको अबज्स्ताह करेंगा लेकिन भारत एक ऐसा देश है जिसके कोई अपने इंटरेस्ट नहीं है वहां कोई और जो भी अगर negotiating table पे वो लोगों को ले के आता है तो वो यकीनन दोनों देशों के हित में होगा और भारत आपने देखा होगा कि बारत के प्रदानमंग भी पहले रूस गए फिर यूकरेन गए और दोनों देशों के में भारत की जो चबी है वो बहुती बढ़िया है कि वो अपना जो बैनल अप्वामी स्थर पे या जो इंटरेशनल लेवल पे है वो अपनी एक चाप छोड़ सके और जिस तरह की लीडर्शिप हमारे देश में अब देखी जा रही है जिस तरह की उखासकर जैश जो अपने एक्टरनल अपेर्स मिनिस्टर है वो बहुत ह मतलब जिसे कहते हुए एक मजह हुए डिप्लोमेट है और पूट नीती में उनका कोई सानी नहीं है तो बारत को यखीनें इस सिचुएशन को अपने फेवर में एक्स्प्लॉइट करना चाहिए और दौनों देशों को एक ऐसी स्कृति पर लाके खड़ा करना चाहिए जहा मौमद अमिन जी सवाल इस बात को लेकर देखिए जिस बात कर जिक्र भी विनोदर्ता जी ने किया कि देखिए ये बहुत जरूरी है कि विश्वश शान्ती की तरफ अग्रसर होना चाहिए और सभी देशों को इस और आगे बढ़ना चाहिए लेकिन अब सवाल इस बात को समाधान होगा तो दोनों को कई न कई अपने अपने एक-एक स्टेप को आगे बढ़ाना होगा क्या लगता है कि कौन-कौन से चुनौतियां है और कहा कहा पर बात बन सकती है अमीन जी जहां सवाल है कि अभी रश्टिया ने जो कहा है आपने देखा होगा कि रश्टिया जो है बड़ा पुराना मित्र है भारत का और अजसे पहले जो हमारी निती थी हमें वेस्ट की थी लेकिन रश्टिया से संबढ़ शुभी से रहे हैं और हमारी इस्ट की भी है और चुता है पहले समय में और अपके समय में बहुत पराख है हमारी आदिकी सिती हमारी इस्टाने शक्ति हर तरीके से देखा जाये तो हम लोग उचाई पे पहुँच चुके हैं और इसका श्रेज आता है हमारे देश के प्रधानन्तरी को जिनकी एक उची और सोंची समझी न मानने को तैयार हूँ बहुत बड़ी बात है यह आप देखे और लेकिन अभी रश्या ने भी बात करता है कि उकरेन के सामने की नाटो पर सब्सक्राइब होना चाहिए उनकी फोजें बाहर रख जाने चाहिए बहुत सी शक्ते उन्होंने भी लगा रखी है अब इसका भारत को रूस की साथ अपने नजदीकी रिश्टों की समवेदन शीलता को भी बरकरारा रखना होगा साथ ही युकरेन के साथ भी बहतर संबंध है उनको भी बरकरार रखना होगा ऐसे में भारत की किस तरह की नीती होने चाहिए जिससे कि देखिए अपने जो संबंध है वो तो खरापना हो और एक बीच का रास्ता निकल जाए देखे भारत को एक इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में कहा जाता है स्ट्रेटिजिक हैजिंग उस पे ध्यान देना होगा क्योंकि दोनों देशों को बिल्कुल बैलेंस करके कैसे भारत को चलना चाहिए क्योंकि आपने विल्कुल ठीक कान है कि जिस तरह से हमारे संबंध दोनों देशों से अच्छे हैं जैलंस की साथ से भी मोजी साथ मिले थे और उन्होंने आश्वासन दिया था कि मानवता के लिए भारत कुछ भी करने को तयार है और हमने इस तरह की जो इंदाज है या जो एक्जाम्पल है यह से भारत में उसको तेरे दिन में पाकिस्तान के चुड़ा के एकदम आजाद देश कर दिया भारत चाहता तो इसको अपने देश में आ सकता था जी जो बारत का हिस्सा था तो भारत में हमेशा नेबर हुब फरस्टी पॉलिसी अपनाई है और इंटरने चाइना इंडिया को राइवल के रूप में देखता है लेकिन भारत का यह कहना है कि चाइना और भारत अगर साथ मिलके चले तो यकीनन यह सभी जो है वो एशिया की होगी लेकिन भारत मुझे पूरा विश्वास है कि जब वो निगोशेटिंग टेबल पे इनको लाएगा तो बिलकुल जो कहते हैं कि जो दौनों देशों के इंटरेस्ट की बात होगी जो वहां के लोगों के इंटरेस्ट की बात होगी वो उसका प्रस्ताव करेगा और मुझे लगता है कि यह मंदिस्ता में भारत का जो रोल है वो काफी एहम होने वाला है कि ये किठी बड़ी समस्या क्योंकि रूस्स युक्रेन के चार योपिन चूटें की रूस उसे छोड़ना चाहता है तो युक्रेन भी साफ्ट था है कि कि वो अपने रपधा से कोई समझाता नहीं करेगा यह कितने बड़ी चुनाती है कितना बड़ा रोड़ा हो सकते बीच में यही तो सबसे बड़ी सबस्क्राइब आप देखें 2014 में जब क्रेमिया का एनेक्सेशन किया रशिया ने तो यूक्रेन भी इससे कोई बहुत जादा खुश नहीं है दूसरी चीज़ जिस तरह से मिंपर नदी का इस्ट वाला इलाका है चाहे आप खारकीव लें या डॉनिट्स वाला जो एरिया है या डॉनबास व वो अपना वर्चस वो बनाके रखता है या अपना फोटोल्ड या बूट्स ऑन ग्राउंड रखता है तो यकीनल वो रशिया को एक नेगोशेटिंग टेबल पर ला सकता है और वो कह सकता है कि कुर्स में जब खाली करूंगा जब आप जो इस्ट आफ नीपर नदी का जो वो बारगेन करेंगे तो रशिया यकीन इतनी जंदी मानने वाला नहीं है क्योंकि रशिया के लिए भी एक प्रेस्टिज वाला इशू हो गया है क्योंकि जो युद्ध रशिया ने ये तवक्व की थी किसाब हम इसे हफते-दस दिन में वाइंड अप कर देगे वह आज त जाता है कि उक्रेन किसी भी तरह से नाटो की तरफ जुकाव हो और वो उसको छोड़ने के लिए तयार नहीं है तो क्या इस मसले पर बाच्चे तो हो सकती है अगर होगी तो कितने ख़ब तक यह उम्मी जताई जाए कि समस्या का समधान होगा कि देखे इस बात को आप मानने ही देए कि इसके बीच में जो पीशे है उक्रेन के अपरेन तो ठीक है उस मान जाता लेकिन उसके पीशे जो नाटो के कंट्रीज है यूरप कंट्रीज है साथ में उसके बैक में अमेरिका है और यूके भी है जो कि इनको बैक अप दे रहे हैं रड़ाई के लिए इसलिए उक्रेइन भी जल्दी से हां नहीं मानने वाला के इश्यू पे और नहीं उससे साफ माना कर दिया है कि मैं नाटो से ज़स्ता रहना चाहूंगा नाटो के करें में इसके कि बड़ा है। और यहां तक सवाल है भारत का थो भारत जो है देखे भारत के पॉलिसी रही है पहले मैंने का पहले बैस्टी ती अब इस खी थी अब बल्के पुरी दुनिया में वह शुबूरे के सिती में है आज देखे उती का नतीजा है कि भारत को प्रपोसल आरहा है कि आप एकृपल प कि इंडिया जो प्राइटी है वो फार आश्यान देशों के लिए आश्यान देशों के लिए कि इंडियु पैस्टिक रीजन जो है वो चाहते है हर तरीके से मध्बूत रहे इसी तरीके से आप देखे कि उन्हों ने जाके लंका वहां बुर्णाई से निकलके तिंगापूर में बात की है तो यह चाह रहे हैं कि हमारा रीजन में शांती रहे हमारा शांती दूप का जो पैगाम है यानि हम शांती चाहते हैं विश्यो में ये एक बहुत पड़ी मैसेज है पुरी दुनिया के लिए और शुरू में भी हमारे प्रदेश के प्रदेश के प्राइमिस्टर ने यही कहा था कि हमें टर्रिजन से छुटकारा पाना है जिसका नातीजा देखे कि आज देश जो है इन बीच में जो आते थे आतेंगवादी देश आज वो अपने आप से बरबाद हो रहे हैं आप देखे पाकिस्तान को कि बिलोच आर्मी उसको ही खतम करने के चक्तर में लगी हुई है उनी के टर्रिजन उनी को मार रहे हैं तो यह सिती है तो हमारे देश का कु कोई भी आप इससे प्लेते हैं उसमें पीछे हटने की समय नहीं है और देश इनके साथ कड़ा हुआ है तरदार इनके बैक पे है तो यह बहुत बड़ा मोदी जी का जो सपोर्ट है वह हमारे अधिकारियों को भी है डुपलमैक्स को भी है और सेन अधिकारियों को भी है ज इतनी बड़ी बात है विश्यू में चीक है विनोची क्योंकि रूस भी प्रतिबंदों की मार्ज भील रहा है सर इसलिए उसका सीधा सीधा यह भी कहना है कि वह जो यूक्रेन है उसका नैटो के तरफ जुकाव नहीं होना चाहिए यह वहां पर नहीं जाना चाहिए इसे क् पे लाज मग्याँव जल से चल खत्म हो तो ऐसे मैं इस और या क्या कोशिकी हो सकती है यह जह वर्लड बेंकर अमेरेका अमेरिकाने फूरीस करता है जैसा आपको बताया झाल आख चुकी है तो रूस की जो माली हालत है वो भी काफी खस्ता है अगर उसकी एकॉनमी आप देखे हैं तो करीब 2.5% से ग्रो कर रही है उसके जो डिफेंस इंडिस्ट्री हुआ करती थी जो बिक टिकेट कॉंट्रेक्ट उसको मिला करते थे तो रूस की भी जो माली हालत है वो बहुत जादा भेंदी नहीं है तो रूस यह चाहेगा कि अमेरिका की तरफ से जो सेंक्शन्स लगाए हुए हैं उन पर थोड़ा सा मतलब नर्भी बरती जाए और उसका जो पैसा है वर्ल बैक ते इसलिए आपने देखा होगा कि ब्रिक्स के जो देश उन्होंने एक अपना नया बैक शुरू किया है जिससे कि अगर इस तरह की कोई सिच्वेशन आती है तो अमेरिका कि किसी भी देश को कोई अकाउंट स्क्रीम्स में करें और रश्या की अपनी समस्या हैं लेकिन हाँ वो यह चाहेगा कि अब इसको कई कंक्लूस इवेंट पर ले जाए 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 और क्योंकि अब देखिए लॉट आप वाटर है इस प्लोने को कुछ है नहीं तो वो नेटो का साथ विल्पुल नहीं छोड़ेगा क्योंकि जिस जान बची है तो वो यकीन चाहेगा कि वो नेटो उमें शामिल हो और रश्या के लिए ये कापी डिफीट होगी कि वो इतना सब गवाने के बाद भी यूक्रेन को ये कर पाया या उसको डिस्वेट नहीं कर पाया कि वो नेटो के साथ ना जाए ठीक लिए भारत के लिए अ अगर आपसे सेहमती बन जाती है ये भारत के लिए कितनी बड़ी बात होगी और अंतराश्ट्री लेवल पर भारत का जो कद है वो कितना और बढ़ जाएगा भारत की जो अभी स्थित्ती है अगर आप देखें हैं तो भारत में पिछले साथ आठ दशकों में हमने काफी प्रोग्रिस की है और आज जो हमारे नेता है या हमारा देश है उसकी गिंती काफी जो बैलन्स पावर हैं वर्ल्ड की उनमें से की जाएगा है क्योंकि हमारे यहां देखिए तीनों की जो कहते हैं कि जो ग्रोफ एंजिन के वो पाएर किये हैं चाहिए वो राज़नीती हो चाहिए पूटनीती हो या रड़नीती हो इन तीनों का जो समनभा लेके बारत की सर्कार चली है उसका लोहा पूरे विश्व ने माना है और आप तो भारत का जो स्टेटस है और स्टेशर है वो काफी मतलब एहमियत रखता है आप देखे चावार का जो हमें कॉंट्रेक्ट मिला है रईसी साथ के इंतकाल होने से पहले वो भारत के लिए बहुत बड़ी जीत है और चाइना पहले पूरी कोशिश की थी कि भारत वहां से नि भारत के लिए एक बहुत ही सुनहरी मौका है यह वो अपना इंटरेशनल लेवल पर धाग क्यमा सकता है और विश्व शांती की और बड़ सकता है और अगर इसमें बहुती साथ का कोई अच्छा रोल होता है तो यकीनन वो कहते है किताब नोबेल पीस प्राइज की तरभी उनका नौमिनेशन हो सकता है या वो एक उम्मीदवार कंशिटर किया सुटे की अमीन जी की क्या भूमी का इसमें रह सकती है आपको क्या लगता है कि चीन क्या भूमिका खुलकर पर उन्होंने साथ दिया युक्रेड के साथ कोई लगा अपनी कोई बात नहीं आप ऐसे में बोटीड ने जो है अपने बातों से अपने विवहार से वहां जाकर उन से बातचीत करके उनकों अपना लिया है अपरेंगे जब भी को होगा या कोई ठीजन होगा उसके लिए रश्चा के लिए ये फाइदे मंद होगा अभी देखे बात जो हो रही थी मैं उसे पहले ही मैंने ये का कि रश्चा ये चाहता है कि नाटो देश से वो अलग हो जाए उपने लेकिन वो नहीं अलग होगा इसलिए कि उसके बुरे समय में पूरे वक्त में पूरे नाटो कंट्री जो है लेंबर जो है वो उसके साथ है चाहे वो फाइनेंशली हो चाहे वो आर्मी की सप्लाई हो चाहे वो उनको हस्यार देने की बात हो चाहे उनको मौरली सपोर्ट देने की बात हो करने, पहार के भी दिन के बार बार यह उपर्रेइन के जो प्रेसिदेंट यह वह उपर जाकर सहथा मंगी जाए हो उस वत मैं लेडन में नहीं ही इसाहिता पूरी जिसे पहले इस अरगात थी। तो अब भी इस सब बातें देखते हुए लगता है मुझे, कि रश्या भी कुछ अभी बात कह रहे थे हैं हमारे सासी, तो रश्या भी कुछ अपनी परिष्टितियों में है, कुछ परेशानियों में वो भी चाहता है कि लड़ाई बंद होनी कीए, तो साल से उपर होती ही कोटा सा कंट्री उसके सामने टटा हुआ है, क्यों कि उसको मॉरल सपोर्ट, फाइनेशल सपोर्ट और आर्मी का सपोर्ट जो वेस्टिन कंट्री से मिल रहा है, इसलिए उसका अब यह जो है कि यह सांती की तरफ आ जाए, इसका की मैसेज अलड़ी हमारे देश के पर इंड जान होगा, इसलिए प्लीज आप शांती बारता करें और जड़ाई को बन करें। बिलकुल, अब कितना ही सहमती आपसी बन पाती है, यह तो आने वाला वक्त बताएगा, इसके लिए थोड़ा इंतिजाब करना होगा, बहराल बहुत शक्रिया, आप दोनों खास मैमानों का हमारे साथ इस खास सर्चा में शामिल होने के लिए, लोग तन तुम्हें फिल हल के लिए इतना ही, हमस्कार.